तो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। तो अगर आप कंफ्यूज्ड हैं कि बीटेक या एमटेक bits pilani से करें या फिर एसवीयू मतलब कि sri venkateswara university से करें, तो इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट डिटेल बताने वाला हूं अबाउट बोथ यूनिवर्सिटीज। तो देखिए, हम कंपैरिजन करेंगे on the basis of four points, जिसमें सबसे पहला है क्रेडेंशियल्स एंड अप्रूवल्स, सेकंड हम बात करेंगे दोनों के प्रोग्राम डिटेल्स की, थर्ड फीस एंड फोर्थ में बात करेंगे कि दोनों यूनिवर्सिटी से आपको प्लेसमेंट्स के क्या ऑप्शन मिल रहे हैं एंड स्टूडेंट की रेटिंग एंड स्टूडेंट की चॉइस क्या है दोनों यूनिवर्सिटी को लेकर। सो इसके बाद आप अच्छे तरीके से कंपैरिजन को देखकर डिसीजन अपना ले पाएंगे। और दोस्तों कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि आप बीटेक आफ्टर डिप्लोमा कर रहे हैं या फिर आफ्टर ट्वेल्थ कर रहे हैं। और अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना, जिससे कि आने वाले टाइम में आप हमारे साथ कनेक्टेड रहें और ऐसी ही वैल्यूएबल वीडियोस के नोटिफिकेशन भी आपको पहुंचते रहें। सो चलिए अभी वीडियो को शुरू करते हैं एंड जानते हैं दोनों यूनिवर्सिटी के कंपैरिजन को डिटेल में। सो चलिए सबसे पहले बात करते हैं bits pilani मतलब कि बिरला इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी की। सो देखिए, ये सिचुएटेड है outside the town of Pilani Rajasthan, तो जो देखिए होम टाउन है बिरला फैमिली का। और देखिए 328 एकर्स में यहाँ पर फैला हुआ है कैंपस। और देखिए इसके अगर ब्रांचेस की बात करें तो in India and out of India भी काफी ब्रांचेस हैं, लाइक मुंबई में, दुबई में, तो ऐसी इसकी बहुत जगह पर ब्रांचेस बनी हुई हैं। एंड अगर वहीं हम दूसरी ओर बात करते हैं एसवीयू मतलब कि sri venkateswara university की, सो देखिए ये लोकेटेड है यूपी मतलब कि उत्तर प्रदेश में। एंड इसके कैंपस की बात करें तो 60 एकर्स का आपको इसका कैंपस भी देखने को मिल जाएगा। सो चलिए अब बात करते हैं सबसे हमारा पहला पॉइंट कि यहाँ पर रैंकिंग एंड क्रेडेंशियल्स क्या रहने वाली हैं दोनों यूनिवर्सिटीज की। तो यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं bits pilani की। तो देखिए इसके नैक ए ग्रेड की इसको रैंकिंग मिली हुई है, प्लस अगर हम एनआईआरएफ रैंकिंग की बात करें तो ट्वेंटी फिफ्थ इसका रैंक है ओवरऑल एंड इंजीनियरिंग रैंकिंग में। एंड देखिए वहीं अगर हम दूसरी ओर बात करते हैं एसवीयू sri venkateswara university की, सो देखिए उसको जो यहाँ पर नैक ए प्लस ग्रेड की रैंकिंग मिली हुई है एंड फिफ्टी फोर्थ उसका नंबर है यहां पर एनआईआरएफ रैंकिंग का। देखिए दोनों यूनिवर्सिटीज यूजीसी अप्रूव्ड है, मतलब कि यूनिवर्सिटी ग्रांट ऑफ कमीशन की दोनों के पास ही अप्रूवल यहां पर है। एंड एसवीयू में देखिए अगर और हम बात करें इसकी भी अप्रूवल्स की, तो यहां पर देखिए आपको यूजीसी, एआईयू, आईएनसी, पीसीआई, तो ये सारी अप्रूवल्स इसको मिली हुई हैं। सो चलिए अब हम बात करते हैं BTech and MTech programme details and specialisation and eligibilities की। सो देखिए दोनों यूनिवर्सिटीज में आपको काफी प्रोग्राम्स ऑफर किए जाते हैं, लेकिन हम इस वीडियो में प्रॉपरली बात करने वाले हैं बीटेक एंड एमटेक के बारे में। सो चलिए प्रोग्राम्स को देखते हैं। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं sri venkateswara university में आपको बीटेक यहां पर कौन सी स्पेशलाइजेशन मिल जाती है और क्या एलिजिबिलिटीज यहां पर रहती हैं एडमिशन लेने के लिए। सो देखिए यहां पर आपको BTech regular and BTech lateral entry के साथ भी मिल जाती है। और अगर हम बात करें स्पेशलाइजेशन की तो यहां पर देखिए आपको computer science and engineering plus civil engineering, electrical engineering, electronics and communication engineering and mechanical engineering, ये सारी स्पेशलाइजेशन आपको मिल जाती है। एंड बात करें एलिजिबिलिटी की तो देखिए अगर आपने ट्वेल्थ कंप्लीट की हुई है किसी भी रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड से, ठीक है, With chemistry, physics, computer science, biotechnology या फिर बायोलॉजी या फिर technical vocational subject with minimum 45% marks, तो आप यहाँ पर एलिजिबल रहते हैं। एंड देखिए 5% की रिलैक्सेशन मिलती है SC, ST and PH candidates को। सो यहाँ तक क्लियर हो गया। एंड अगर हम बीटेक लेटरल एंट्री की बात करें तो उसका भी आपको स्क्रीन पर भी दिखाई दे रही होगी कि उसकी भी क्या एलिजिबिलिटीज हैं। यहाँ पर स्पेशलाइजेशन आपको दोनों में सेम मिलेंगी, लेकिन उसकी एलिजिबिलिटी आप अभी स्क्रीन पर देख रहे होंगे, ठीक है, क्लियर। और अगर हम यहीं पर बात करें कि एमटेक में आपको कौन सी स्पेशलाइजेशन मिलती है, उसकी क्या एलिजिबिलिटी है, तो देखिए यहाँ पर एमटेक भी आपको यहाँ पर रेगुलर मिल जाती है प्लस पार्ट टाइम भी मिल जाती है, ठीक है। सो यहाँ पर देखिए इसमें स्पेशलाइजेशन जो है computer science and engineering, information technology, structure engineering, highway engineering, environmental engineering, mechanical engineering, production engineering, thermal engineering, power system, power electronic, electronics and communication engineering and VLSI, ठीक है। तो मैं आपको प्रॉपर बोलकर बता रहा हूं, सिर्फ यही स्पेशलाइजेशन आपको जो है sri venkateswara university में देखने को मिलेंगी, ठीक है। और अगर इसकी ड्यूरेशन की बात करें तो 2 ईयर की ड्यूरेशन है जिसमें आपके 4 सेमेस्टर ही रहते हैं। एंड अगर बात करें इन दोनों की एलिजिबिलिटी की, इसमें देखिए MTech regular and part time की सेम ही एलिजिबिलिटी है जो अभी आपको स्क्रीन पर यहां पर दिखाई दे रही होगी, तो आप पॉज करके देख सकते हैं, ये एलिजिबिलिटी रहती है एमटेक की। सो यहां तक क्लियर हो गया एसवीयू के बारे में। अब चलिए बात करते हैं कि आपको bits pilani में कौन सी यहां पर स्पेशलाइजेशन के साथ बीटेक एंड एमटेक मिल जाती हैं। सो यहां पर देखिए सबसे पहले बात करें बीटेक की bits pilani से, तो आपको BTech in engineering technology, BTech in electronics engineering and BTech process engineering की यहां पर आपको इसमें स्पेशलाइजेशन मिलती है, ठीक है। सो बीटेक की आपको सिर्फ यहां पर 3 स्पेशलाइजेशन ही देखने को मिलेंगी। एंड अगर एमटेक की बात करें तो इसमें देखिए आपको काफी स्पेशलाइजेशन मिल जाती है। लाइक देखिए आपको MTech software system, software engineering, cloud computing, computing system and infrastructure, उसके बाद एम्बेडेड सिस्टम्स। तो बाकी अभी भी आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे, अगर मैं सभी को और इसमें भी बताऊंगा एमटेक की भी तो वीडियो बहुत ज्यादा लेंथी हो जाएगी, आपको स्क्रीन पर भी दिखाई दे रही होंगी ये सारी देखिए स्पेशलाइजेशन आपको एमटेक की मिल रही है bits pilani में। सो यहां तक देखिए हमारे 2 पॉइंट्स क्लियर हो गया। सबसे पहला था रैंकिंग एंड क्रेडेंशियल्स, सेकंड यहां पर प्रोग्राम्स ऑफर्ड वाला। तो अब चलिए बात कर लेते हैं कि यहां पर आपको फीस कितनी मिलती है दोनों ही यूनिवर्सिटी में, उसका कंपैरिजन देख लेते हैं। सो यहां पर देखिए अगर bits pilani की फीस की बात करें तो देखिए बीटेक की जो आपकी पर सेमेस्टर फीस रहती है वो 50 टू 55,000 की पर सेमेस्टर आपकी फीस यहां पर रहती है, ठीक है, क्लियर। तो आप इसे कैलकुलेट कर सकते हैं जितने साल आपकी ये चलेगी, ठीक है। बीटेक मतलब 4 इयर्स की होती है, तो इसे आप कैलकुलेट करके देख सकते हैं। एंड देखिए वही अगर एमटेक की बात करें तो bits pilani में आपकी फीस रहती है 55,000 टू 60,000 पर सेमेस्टर। यहां तक क्लियर हो गया। अब अगर देखिए दूसरी ओर हम बात करते हैं यहां पर एसवीयू की, तो वहां पर देखिए आपकी बीटेक की जो फीस रहती है 45,000 से लेकर 50,000 के बीच में रहती है। एंड देखिए अगर एमटेक की बात करें तो 50 से लेकर 55,000 के बीच में आपकी पर सेमेस्टर, दोनों ही मैंने पर सेमेस्टर की फीस बताई है, ठीक है, पर सेमेस्टर आपकी इतनी फीस यहां पर रहती है, ठीक है, क्लियर। सो देखिए एडमिशन लेने के लिए एलिजिबिलिटीज मैंने आपको ऑलरेडी बता दी है, तो वो आपने अभी पहले देख लिया और ये आपको फीस बता दी है, तो अब अपनी फीस के अकॉर्डिंगली आप यहां पर देख सकते हैं। लेकिन सबसे मेन चीज जो कि होती है कि सर प्लेसमेंट्स कौन से में बेस्ट मिलेगी हमें यहाँ पर bits pilani में या फिर एसवीयू में, और स्टूडेंट जो पहले से स्टडी करके गए हैं या फिर अभी स्टडी करने की सोचते हैं तो उनकी रेटिंग एंड उनकी चॉइस क्या रहती है इन यूनिवर्सिटीज के बारे में, तो सर वो हमें कहां से पता चलेगा। सो देखिए इसके लिए भी मैं आपको एक सिंपल प्लेटफॉर्म बताता हूं, बिल्कुल जेन्युइन, आपको वहां से सारे इसके ऑनेस्ट रिव्यू पता चलेंगे स्टूडेंट्स के।
एंड प्लेसमेंट की कंपनीज के। सो वेरीफाइड वो प्लेटफॉर्म है। देखिए आप विजिट कर सकते हैं CollegeVidya डॉट कॉम पर। जैसे ही आप विजिट करेंगे आपको देखिए वहां पर जाकर बीटेक को चूज करना है, उसके बाद अपनी बेसिक डिटेल को डालना है, ठीक है, फाइंड बेस्ट यूनिवर्सिटी पर क्लिक करना है। सो वहां पर देखिए आपके सामने जितनी भी यूनिवर्सिटीज आएंगी सारी अप्रूव्ड यूनिवर्सिटीज रहती हैं, ठीक है। वहां पर देखिए आप यूनिवर्सिटी के एक्सपर्ट से डायरेक्टली बात कर सकते हैं एंड कॉलेज विद्या के एक्सपर्ट से फ्री ऑडियो वीडियो काउंसलिंग ले सकते हैं। और देखिए ऐड टू कंपेयर पर क्लिक करके आपको तीन यूनिवर्सिटीज के बीच में कंपैरिजन करने का ऑप्शन मिल जाएगा। सो देखिए किसके बेसिस पर कि वहां पर उसकी फीस कितनी है, अप्रूवल्स कौन से उसके पास है एंड प्लेसमेंट का ऑप्शन जो मैं आपको बता रहा था, ठीक है, और स्टूडेंट की रेटिंग क्या है, स्टूडेंट की चॉइस क्या है। एंड उसके साथ देखिए आपको ईएमआई में फी पे करने का ऑप्शन भी यहाँ पर मिल रहा है, तो आप ईएमआई में भी अपनी फीस दे सकते हैं अगर आप कॉलेज विद्या के थ्रू एडमिशन ले रहे हैं तो। और देखिए यहां से आप डायरेक्टली रीडायरेक्ट भी हो जाते हैं यूनिवर्सिटी की ऑफिशियल वेबसाइट पर, जिससे कि ऑनलाइन डिग्री के फ्रॉड भी बिल्कुल खत्म हो जाते हैं। यहां पर देखिए आपको प्लेसमेंट का सपोर्ट मिल रहा है, असिस्टेंस मिल रही है, प्लस आपको एक डेडिकेटेड काउंसलर जो सबसे मेन पॉइंट है कि आपको देखिए फर्स्ट डे से गाइड करेगा कि कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए एडमिशन के लिए, और उसके बाद पोस्ट सर्विसेज अगर आपको कोई और डॉक्यूमेंट चाहिए वो आपको सारी आपकी हेल्प आउट करेगा, ठीक है, सारी चीजों को लेकर। तो ये एक बहुत बड़ा यहाँ पर प्लस पॉइंट है। ईएमआई का ऑप्शन है, सो आप यहाँ से यूनिवर्सिटी को कंपैरिजन कर सकते हैं और इस वेबसाइट से जाकर स्टूडेंट की चॉइस, स्टूडेंट की रेटिंग एंड वहां पर प्लेसमेंट कंपनीज की सारी आप यहां से चेकआउट कर सकते हैं। लास्ट में मैं आपको इंपॉर्टेंट चीज एक और बता दूं, देखिए अगर आपको कोई कहता है कि आपको बीटेक या एमटेक हम ऑनलाइन करवा देंगे तो ऐसा नहीं होता है कि ये वाले इंजीनियरिंग प्रोग्राम आपको कोई भी यहाँ पर पूरे ही ऑनलाइन देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। क्योंकि अगर हम बात करें यूजीसी एंड एआईसीटीई की ओर से तो कोई भी कॉलेज यहाँ पर देखिए ऑनलाइन में इंजीनियरिंग यहाँ पर स्टडी नहीं करवा सकता है। सो यहाँ पर देखिए आपकी क्या होती है, या तो पार्ट टाइम होती है जिसके बीच में आपको कॉलेज बीच बीच में जाना ही पड़ता है, ठीक है, वहां पर आपको प्रैक्टिकली चीजें बताते ही हैं। सो यहाँ पर भी देखिए आपको कैंपस से आकर आप अपनी स्टडी कर सकते हैं या फिर पार्ट टाइम से कर सकते हैं, रेगुलर एंड पार्ट टाइम दोनों ही मोड से आप कर सकते हैं। सो बेसिकली इस वेबसाइट से जाकर आप दोनों को कंपैरिजन कर लेना तो आपको प्रॉपर ये भी पता चल जाएगा कि प्लेसमेंट, स्टूडेंट रेटिंग है, स्टूडेंट की चॉइस यहां पर क्या है। सो गाइस अब हमने फोर पॉइंट्स को सारों को कवर कर लिया है, तो अब सब आपके काफी सारे क्वेश्चन जो दोनों यूनिवर्सिटी को लेकर थे अब वो क्लियर हो गए होंगे। लेकिन अगर फिर भी आपको कोई क्वेश्चन आता है तो यूट्यूब ने आप सभी के लिए यहाँ पर कमेंट सेक्शन बनाया हुआ है, तो जाकर कमेंट कर देना। अगर आप अब भी कहीं पर कंफ्यूज हैं या फिर आपको कॉलेज विद्या का इंटरफेस नहीं समझ आ रहा है कैसे आप वहां से कंपेरिजन करेंगे तो वो भी आप कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको प्रॉपर सारी चीजें बता दूंगा। और देखिए कॉलेज विद्या का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है, वहां पर जो देखिए सारी placement support service and career booster programs की फीस है, वैसे वो रुपीज सिक्स ट्रिपल नाइन है, लेकिन आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है तो आपको वो सारी चीजें फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएंगी। तो अभी जाओ, वेबसाइट का लिंक है डिस्क्रिप्शन में, जाकर कंपैरिजन करो और आपको कौन सी यूनिवर्सिटी बेस्ट लगती है और आप कहां पर एडमिशन लेने वाले हो वो भी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। सो गाइस चलिए मिलेंगे अब जल्दी ऐसी और भी नेक्स्ट वैल्यूएबल वीडियोस के साथ, तब तक के लिए आप सभी को अलविदा।